Hello friends, welcome to Puneeta's kitchen. आज हम बनाएँगे क्रिस्पी आटे के गोलगप्पे। इसके लिए हमें चाहिए एक कटोरी आटा, वन फोर्थ कटोरी सूजी, वन फोर्थ कटोरी तेल, नमक थोड़ा सा, और ये आटा हम गर्म पानी में गूंदेंगे। एक बर्तन लेंगे खुला सा, इसमें आटा डाल देंगे। हमने डो तैयार करना है गोलगप्पे का। सूजी डाल देंगे, नमक डालेंगे थोड़ा सा, वन फोर्थ स्पून के करीब, और तेल डाल देंगे इसमें। अब इसे अच्छे से मैश करेंगे हाथ से, ऐसे बिल्कुल इसे मिक्स करना है। ये मिक्स हो गया है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा गर्म पानी डालेंगे। आटा गूंदना है हमने, सॉफ्ट डो होना चाहिए हमारा, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए। और गर्म पानी से सूजी फूलती है तो ये थोड़ा सा वाइट में भी टर्न होगा। जितना आप मलेंगे उतना अच्छा आटा हमारा तैयार होगा। ये आटा गुन गया है। अब इसे हम रेस्ट करने के लिए रख देते हैं आधे घंटे के लिए। आधे घंटे बाद इसे फिर से हम मसलेंगे दो तीन मिनट के लिए। ये आटा हमारा गुन गया है। अब इसकी हम बॉल्स बना लेते हैं। आटा गूंदने में हमारा आधा कटोरी पानी लगा है। आप अपने हिसाब से पानी एडजस्ट कर सकते हैं। <clears throat> इस तरह से ये छोटी छोटी बॉल्स हम बना लेंगे। जितना आपको बड़ा Golgappa चाहिए, छोटा Golgappa चाहिए, छोटी बॉल बनाएँ। ये इस तरह से ये सारी बॉल्स बना ली हैं। अब इसे बेलेंगे। इस तरह से थोड़ा सा इसे प्रेस कर लेंगे बॉल को। अब यूँ पतला पतला इसे बेलेंगे। ये देखिए, ये एक हमारा Golgappa बेल के तैयार हो चुका है। इसी तरह बाकी सारे बेल लेंगे हम। अब तेल गरम हो चुका है हमारा कढ़ाई में। अब एक एक करके इसे फ्राई कर लेते हैं। ये हमने मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है Golgappa. ये देखिए, ये फूल गए हैं एकदम से। मीडियम फ्लेम पे हम इसलिए कर रहे हैं ताकि ये थोड़े क्रिस्प हो जाए। पर तेल हमारा अच्छा गर्म होना चाहिए, तेल ठंडा ना हो, इस चीज़ का ध्यान रखें। ये गोलगप्पे हमारे बनके तैयार हो गए हैं। इसी तरह हम बाकी गोलगप्पे भी फ्राई कर लेंगे।
ये देखिए गोलगप्पे हमारे बन गए हैं। ये मैं आपको चेक करवाती हूँ। ऐसे ये इतने क्रिस्पी तरीके से देखिए टूट रहा है ये। बहुत क्रिस्पी गोलगप्पे बने हैं। अब यहाँ पे ये बॉइल्ड आलू हैं, इन्हें बारीक काट के मैंने इस पे नमक डाल के रखा है और ये बॉइल्ड छोले हैं, इसमें भी नमक डला हुआ है। इस तरह से हम सर्व करेंगे, थोड़े से आलू डालेंगे, थोड़े से छोले डालेंगे। ये मीठी चटनी है, इसकी Recipe आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं, इमली की खट्टी मीठी चटनी। और ये पानी है, पानी की Recipe भी आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। इस तरह से इसे सर्व करेंगे। और अगर कहीं गोलगप्पे ना फूलें तो आप उसकी पापड़ी chaat भी बना सकते हैं। देखिए गोलगप्पे हमारे रेडी हैं सर्व करने को।
Thanks for watching. Kindly subscribe my channel for more such videos.